दोस्तों अभी रिसेंट टाइम में पुष्पा, आरआरआर और केजीएफ 2 के बाद Vikram एक ऐसी पैन इंडिया मूवी है जो कि मूवी लवर्स के बीच में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रही। ये एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी भी साबित हुई। हालांकि हिंदी बेल्ट पर ये मूवी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाई, लेकिन इसके लिए जिम्मेदार हैं इसके मेकर्स, जिन्होंने इसका बिल्कुल भी प्रमोशन या मार्केटिंग हिंदी बेल्ट में नहीं किया। लेकिन अगर हिंदी बेल्ट को छोड़ दिया जाए तो पूरी साउथ फिल्म इंडस्ट्री में, चाहे वो तेलुगु हो, तमिल हो, कन्नड़ या मलयालम हो, और उसके बाद ओवरसीज मार्केट में ये मूवी बहुत ही बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई और बहुत ही बढ़िया कलेक्शन इस मूवी ने किया है। और यार आखिर ब्लॉकबस्टर हो भी कैसे ना, Vikram बहुत ही ज़बरदस्त मूवी है और जिस मूवी में कमल हसन, विजय सेतुपति और फहाद फाजिल जैसे सुपर धुरंधर एक्टर हो, आखिर उस फिल्म को ब्लॉकबस्टर होने से कौन रोक सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त मूवी और बहुत ही ज़बरदस्त स्टार कास्ट होने के बाद भी ये मूवी दो मुख्य वजहों से फिल्मी फैंस, मूवी लवर्स के बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर रही, बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट हुई इस मूवी की और बहुत ही ज़्यादा बातें हुई इस मूवी के बारे में। तो और ये जो दोनों वजहें हैं ये इस मूवी के क्लाइमेक्स में आखिरी 10 मिनट में आई। तो इसमें जो सबसे पहली वजह है वो है इस मूवी के क्लाइमेक्स में रोलेक्स की एंट्री। फ्रेंड्स, रोलेक्स इस मूवी का सुपर विलेन है जो आखिरी में आता है और रोलेक्स के कैरेक्टर को प्ले कर रहे हैं तमिल सुपरस्टार सूर्या। और फ्रेंड, दूसरी जो चीज है वो ये कि इस मूवी के क्लाइमेक्स में मेकर्स ने इस मूवी को सीधे तौर पर 2019 में आई तमिल सुपरहिट मूवी Kaithi से लिंक कर दिया और अब इस कनेक्शन के बाद सीधे तौर पर रास्ते खुल गए हैं एक नए यूनिवर्स का और इसी यूनिवर्स का नाम है लोकी यूनिवर्स। और फ्रेंड्स, आप यकीन मानिए आने वाले समय में इस यूनिवर्स में इतना बवाल होने वाला है ना कि शायद किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। तो बस फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आखिर Vikram मूवी का Kaithi मूवी से क्या कनेक्शन है और आखिर ये लोकी यूनिवर्स क्या है और आगे इसमें क्या-क्या हो सकता है। तो फ्रेंड्स, बहुत एक्साइटिंग होने वाला है आज का वीडियो। थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आप लास्ट तक बिल्कुल बने रहिए, क्योंकि जब आपको इन सब चीज़ों के बारे में पता लगेगा ना तब सच में आपको बहुत मजा आएगा। और अगर आपने Kaithi मूवी या Vikram मूवी अभी तक नहीं देखी तो ये वीडियो तो जरूर देखिए, क्योंकि इसके बाद आपको वो मूवीज देखने में और भी मजा आएगा। हाँ, थोड़े से स्पॉइलर होंगे आगे, लेकिन यकीन मानिए ये ऐसे स्पॉइलर नहीं होंगे कि आपको अब वो मूवी देखने का मजा खराब करें, बल्कि इन स्पॉयलर्स के बाद शायद आपको वो मूवीज ज़्यादा समझ में आए। तो प्लीज़ बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक। तो दोस्तों, इन सारी चीज़ों की शुरुआत होती है एक आदमी से जिसका नाम है लोकेश कनगराज।
फ्रेंड्स, ये डायरेक्टर हैं Vikram और Kaithi Movie के, सिर्फ 36 साल के हैं लेकिन बहुत ही खतरनाक डायरेक्टर हैं। एक्चुअली 2019 में इन्होंने एक फिल्म बनाई थी कैथी, जो कि तमिल ब्लॉकबस्टर मूवी थी। इसका भी हाल ही में रीमेक बनने वाला है इंडिया में भोला नाम से, जो कि अजय देवगन बना रहे हैं। अजय देवगन इसमें लीड एक्टर होंगे और वो इस मूवी को डायरेक्ट भी कर रहे हैं। खैर फ्रेंड्स, अभी बॉलीवुड को साइड में रखते हैं और बात करते हैं Vikram और Kaithi Movie के कनेक्शन की। लेकिन इसके लिए कैथी की थोड़ी सी स्टोरी जानना हमारे लिए ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, ये मूवी कैथी 2019 में आई थी और इस फिल्म की कहानी सिर्फ एक रात की कहानी थी, जब ड्रग माफिया का एक बहुत बड़ा ड्रग से भरा हुआ कंटेनर पुलिस की एक स्पेशल टीम पकड़ लेती है। इस टीम को लीड करते हैं अर्जुन और इस पूरे ड्रग्स को छुपा दिया जाता है एक बहुत ही सीक्रेट जगह पर। लेकिन जिसके ये ड्रग्स होते हैं, मतलब इस फिल्म के विलेन बिल्ला, वो जी जान से जुट जाता है इस ड्रग्स को खोजने में और इन पूरी सीक्रेट टीम जिन्होंने इसको पकड़ा इनकी जान लेने पे। यहाँ पे जो हमारे पुलिस इंस्पेक्टर है अर्जुन, उनको किसी तरह से इस ड्रग्स को बचाना है और इन्हीं सारी चीज़ों को करने के लिए उन्हें एक आदमी की हेल्प लेनी पड़ती है। ये आदमी है जो कि अभी-अभी हाल ही में 10 साल की सज़ा काट कर आया है और अब कैसे भी अपनी बेटी से मिलना चाहता है जो कि अनाथालय में अपनी ज़िंदगी जी रही है। इंस्पेक्टर अर्जुन इस आदमी की मदद लेते हैं। इस आदमी का नाम है Shiva. Actually friends, Tamil film में इस आदमी का नाम दिल्ली है, लेकिन हिंदी डब्ड जो इस Kaithi Movie का वर्जन है इसका नाम शिवा रखा गया है। और मैं जो भी कैरेक्टर के नाम ले रहा हूँ ये पूरे हिंदी वर्जन में ही नाम है। कई बार तमिल वर्जन में अलग नाम होते हैं और हिंदी में, हिंदी डब्ड वर्जन में अलग नाम रखे जाते हैं। तो जो भी मैं नाम ले रहा हूँ वो हिंदी डब्ड वाले ही हैं। तो ये जो शिवा है ये इस मूवी का एक्चुअल एक्टर है, लीड कैरेक्टर है और इसको शिवा का जो रोल प्ले कर रहे हैं वो तमिल सुपरस्टार Karthi इसका रोल प्ले कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो शिवा है ये मदद करता है इंस्पेक्टर अर्जुन की और लड़ता है विलेन बिल्ला और रंगा से और आखिरी में ये सक्सेस होता है और पूरी जो ड्रग्स इन्होंने बरामद की थी जिसकी कीमत थी लगभग 800 करोड़ रुपए, वो पूरी ड्रग्स को आखिर में ये लोग डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, इस Kaithi Movie का Vikram मूवी से कनेक्शन जानने से पहले हल्का फुल्का इस Vikram मूवी के बारे में भी जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये Vikram जो मूवी है ये भी ड्रग माफियाज के ऊपर ही बनी है और यहाँ पर भी पुलिस की एक स्पेशल टीम ड्रग माफिया के दो बहुत बड़े कंटेनर पकड़ लेती है और इस बार इसमें ड्रग्स नहीं होती बल्कि ड्रग्स जिस चीज़ से, जिस एलिमेंट से बनाते हैं वो रहती है और इस दो कंटेनर में ये पूरा फुल भरा हुआ है और इससे इतनी ड्रग्स बनाई जा सकती है कि पता नहीं कितने हज़ार करोड़ की। तो पुलिस की स्पेशल टीम ये बना लेती है और फ्रेंड्स, इस बार भी इस पुलिस की जो स्पेशल टीम है ये अर्जुन की ही टीम है जो कि कैथी में जिन्होंने वो पकड़ा था। तो इस बार भी अर्जुन ही फिर से दो कंटेनर पकड़ते हैं और इस बार इनकी टीम में एक प्रभंजन नाम का कैरेक्टर है जो कि एक्चुअली इस फिल्म में कमल हसन का बेटा है। तो दोस्तों ये जो दो ड्रग कंटेनर पुलिस पकड़ती है, ये एक्चुअली में चंदन जो कि एक बहुत बड़ा ड्रग डीलर है, जिसका कैरेक्टर निभा रहे हैं सुपरस्टार विजय सेतुपति। ये दोनों कंटेनर इसके हैं और जब इसको पता चलता है कि ये इतने बड़े अमाउंट के कंटेनर पुलिस ने पकड़ लिए तो ये पागल हो जाता है। लेकिन क्योंकि ये बहुत बड़ा ड्रग माफिया है तो इसके ऑब्वियसली पुलिस और मंत्री सबसे कनेक्शन है और इसको पता चल जाता है कि आखिर किन पुलिस वालों ने ये कंटेनर पकड़े हैं। और इसके बाद ये प्रभंजन को, जो कि कमल हसन का बेटा है, उसको बहुत ही बुरी तरह से मार देते हैं। लेकिन इसके बाद सरप्राइजिंगली एंट्री होती है नकाबपोश एक ग्रुप की, जो कि ये ड्रग डीलिंग से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं धीरे धीरे करके इनको मार देते हैं और इनका वीडियो भी रिलीज करते हैं। और इसी में ये लोग कमल हसन को भी मार देते हैं और उसका भी वीडियो रिलीज करते हैं। यहाँ पर इस कहानी में काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न है और ये जो नकाबपोशों का ग्रुप है जो कि लोगों को एक एक करके मार रहा है, इनको पकड़ने की जिम्मेदारी मिलती है रॉ के एक बहुत ही खतरनाक एजेंट अमर को, जिसका कि कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं फहाद फाजिल। यहाँ पर हमारी हिंदी ऑडियंस को एक बार फिर से याद दिला दूं कि फहाद फाजिल वही हैं जो पुष्पा फिल्म के लास्ट में पुलिस ऑफिसर आते हैं, भैरव सिंह शेखावत। फ्रेंड्स बहुत ही खतरनाक एक्टर हैं ये भी और मजा आ जाएगा आपको इनको विक्रम मूवी में देख के। खैर इसके बाद शुरू होती है एक बहुत ही खतरनाक थ्रिलर एक्शन एंटरटेनिंग कहानी और ये आप देखिएगा विक्रम मूवी में, जो कि आप हॉट स्टार पर अवेलेबल है। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको थोड़ी थोड़ी कैथी और विक्रम के बारे में बेसिक स्टोरी की जानकारी दे दी, ताकि अब जब मैं इनका कनेक्शन बताऊं और आगे आने वाले टाइम पे ये कैसे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का सबसे खतरनाक यूनिवर्स बनने वाला है उसके बारे में बताऊं तो आपको वो थोड़े अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको बता दूं कि कैथी फिल्म की जो कहानी थी वो थी मार्च 2019 की। वो जो एक ही रात की कहानी थी वो मार्च 2019 की एक रात थी और अब विक्रम की जो ये कहानी है ये जून 2019 की कहानी है। मतलब मेकर्स ने इन दोनों कहानियों को एक ही टाइमलाइन में रखा है, मतलब ये दोनों जो घटनाएं हैं, दोनों जो स्टोरी हैं बिल्कुल आसपास ही चलती हैं। इसके बाद ये जो दोनों ही मूवी में ड्रग्स को पकड़ा जाता है ये एक ही पुलिस ऑफिसर पकड़ता है, इंस्पेक्टर अर्जुन। कैथी में एक कंटेनर पकड़ा जाता है, यहाँ पर विक्रम में दो कंटेनर पकड़ा जाता है और दोनों में जो ड्रग्स पकड़ी जाती हैं उसमें हमको क्लियर दोनों फिल्म में दिखाया गया है कि ड्रग्स के ऊपर ना स्कॉर्पियन मतलब बिच्छू के सिंबल्स रहते हैं। मतलब वहाँ पे जो ड्रग्स पकड़ाई गई थी और यहाँ पर जो पकड़ाई गई थी इन दोनों पर एक ही तरह के सिंबल्स हैं, जिससे ये साफ पता चलता है कि दोनों ही फिल्मों में पकड़ी गई ड्रग्स किसी एक ही ड्रग माफिया की हैं, किसी एक ही आदमी की हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स विक्रम की पूरी कहानी में बहुत सारी छोटी छोटी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी डिटेलिंग है जो इसका सीधे तौर पर कनेक्शन कैथी मूवी पर है। लेकिन फाइनली जो सबसे बड़ी चीज़ विक्रम मूवी को कैथी से जोड़ती है वो है रोलेक्स। दोस्तों रोलेक्स एक ऐसा शख्स है जो इन दोनों ही कहानियों का टॉप मोस्ट विलन है। एक्चुअली कैथी और विक्रम दोनों ही फिल्मों में हमने देखा कि इन दोनों के जो विलन हैं, कैथी मूवी के जो विलन हैं बिल्ला और रंगा हैं, तो ये बहुत ही खतरनाक, लेकिन फिर भी किसी एक शख्स से डर रहे हैं। बार बार हमको दिखाया जाता है कि ये जो ड्रग्स पकड़ाई है ये एक्चुअली इनकी नहीं है, ये किसी और की है जिससे ये लोग बहुत ज़्यादा डर रहे हैं। और सेम विक्रम फिल्म में भी चंदन का जो कैरेक्टर हमको दिखाया गया है बहुत बड़ा ड्रग माफिया है, बहुत ही खतरनाक कैरेक्टर है, लेकिन फिर भी हमको मूवी में दिखाया जाता है कि चंदन सिर्फ एक शख्स से डर रहा है, रोलेक्स से। और कई बार रोलेक्स के आदमियों का उसके पास फ़ोन आता है और वहाँ पर चंदन काफ़ी डरा हुआ होता है। तो यहाँ पर हमको क्लियर पता चलता है कि जो दोनों ही फिल्मों में ड्रग्स पकड़ाई हैं वो एक्चुअली रोलेक्स की हैं, जो कि एक बहुत बड़ा ड्रग माफिया है। और ये तीनों ही, चाहे वो कैथी के बिल्ला रंगा हो या यहाँ पर चंदन हो विक्रम में, ये तीनों ही एक्चुअली रोलेक्स के लिए ही काम करते हैं। तो फ्रेंड्स कैथी मूवी में तो हमें रोलेक्स की झलक नहीं दिखती, लेकिन अब विक्रम के क्लाइमैक्स में, जैसा कि मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, आखिरी 10 मिनट में यहाँ पर हमको रोलेक्स की झलक मिलती है। रोलेक्स का कैरेक्टर एक बार फिर से आपको बता दूं प्ले कर रहे हैं तमिल सुपरस्टार सूर्या। फ्रेंड सूर्या को अभी हाल ही में नेशनल अवार्ड भी मिला है ना, तो बहुत ही शानदार मतलब एक्टर हैं सूर्या। जय भीम में भी क्या रोल उन्होंने प्ले किया है, वहीं से एक्चुअली हिंदी ऑडियंस उनको थोड़ा जान पाई है। तो सुपरस्टार सूर्या की जो एंट्री होती है विक्रम के क्लाइमैक्स में रोलेक्स के रोल में, वो इस फिल्म का सबसे बड़ा टर्निंग और सबसे बड़ा एक्स फैक्टर है। मतलब वो एंट्री आप देखिए फ्रेंड्स, सूर्या ने किस तरह से रोलेक्स के रूप में अपने को मतलब किया है। सूर्या क्या ब्रिलियंट दिख रहे हैं, क्या खतरनाक दिख रहे हैं, उनकी आंखें, आंखों से उनकी एंट्री होती है और जिस तरह से वो आते हैं, उनके बॉडी पे वो स्कॉर्पियन वाला टाटू होता है जो कि दोनों ही फिल्मों में पकड़ाई गई ड्रग्स के ऊपर रहता है। यहाँ पर हमको साफ पता चल जाता है कि रोलेक्स ही वो ड्रग माफिया है जिसकी ये पूरी ड्रग्स हैं। तो फ्रेंड्स रोलेक्स की जब एंट्री होती है तो वहाँ पर हमें दिखते हैं कैथी मूवी के दोनों मिलन बिल्ला और रंगा, और वो लोग एक्चुअली अब ये पूरी टाइमलाइन एक हो चुकी है। वहाँ पर आ, मतलब इनका ये 800 करोड़ वाला ड्रग्स चला गया कैथी में, और विक्रम मूवी में इनका ये पूरे दो कंटेनर चले गए। तो ये दोनों कहानी अब आके पूरी आके जुड़ गई हैं। और यहाँ पर ये जो बिल्ला और रंगा है ये विक्रम मूवी में रोलेक्स को कैथी मूवी के बारे में बता रहे हैं कि कैसे शिवा ने उनको वो ड्रग्स नहीं लेने दी, और शिवा के बारे में पूरी चीज़ बताते हैं कि एक इसके कारण हमने हमको वो ड्रग्स नहीं मिल पाई। और जैसे ही ये लोग शिवा के बारे में बताते हैं, सीधे कहानी पहुंच जाती है यूपी में, और यूपी में हमको दिखाया जाता है शिवा, मतलब विक्रम मूवी में हमें कैथी का हीरो दिखाया जाता है। हालांकि दिखाया नहीं जाता, उसकी सिर्फ आवाज़ सुनाई दी जाती है, लेकिन वो जो उसकी लड़की है, बच्ची है, जो कैथी मूवी में आखिरी में शिवा उसके साथ अपनी बेटी के साथ चले जाता है, वो बेटी वहाँ दिखती है। उससे पूछा जाता है कि पापा कहाँ है, वो बताती है कि वो वॉशरूम में है, और वहाँ से शिवा की आवाज़ हमें सुनाई देती है। और ये क्लियर हो जाता है कि अब आने वाले समय पे शिवा की सीधी लड़ाई होगी रोलेक्स से। और यहाँ पर हम सब ये सोच ही रहे हैं कि शिवा और रोलेक्स की अब लड़ाई होगी, और उसी के बाद अगला और आखिरी सीन विक्रम मूवी का जहां हमें दिखता है रोलेक्स के सामने खड़े हुए हैं छुपकर कमल हसन उर्फ विक्रम। और वो जो आखिरी सीन है विक्रम मूवी का, सबसे बेस्ट सीन है, जब रोलेक्स एक अलग तरफ जा रहे हैं, विक्रम मतलब कमल हसन एक अलग तरफ जा रहे हैं और दोनों फिर मुड़ के देखते हैं और दोनों की आंखें दिखाई जाती हैं और यहीं पे ये फिल्म एंड हो जाती है। बहुत सारे सवाल, बहुत सारी फैन थ्योरीज को छोड़ के कि अब आगे आने वाले समय में इस यूनिवर्स में क्या होने वाला है। तो दोस्तों ये जो डायरेक्टर हैं लोकेश, इस, इन्होंने ये विक्रम मूवी को इस तरह से बनाया है, इतनी बढ़िया तरीके से बनाया है कि कैथी से पूरी तरह से ये लिंक हो गया है। अब ये पूरा एक टाइमलाइन बन चुकी है। अब आगे आने वाले टाइम पे इस यूनिवर्स में, मतलब Lokesh Cinematic Universe में, जिसको Lcu भी कहा जा रहा है या फिर लोकी यूनिवर्स भी कहा जा रहा है, इस यूनिवर्स में अगली जो मूवी आने वाली है वो आने वाली है Kaithi 2, जिसमें हमें शिवा के बारे में बताया जाएगा। कैथी जो फर्स्ट थी इसमें शिवा का प्रेजेंट बताया गया था, लेकिन वो क्यों 10 साल से जेल में था, उसकी वाइफ को किसने मारा था, उसकी क्या कहानी थी, ये अभी किसी को भी नहीं पता। तो Kaithi 2 के फर्स्ट हाफ में हमें शिवा की पुरानी कहानी बताई जाएगी कि क्या-क्या हुआ था, और सेकंड हाफ में फिर प्रेजेंट दिखाया जाएगा कि कैसे रोलेक्स शिवा को ढूंढ रहा है और उससे बदला लेने जा रहा है, और कैसे वो शिवा किस तरह से रोलेक्स से भिड़ता है। ये Kaithi 2 में हमको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। हो सकता है कि रोलेक्स पूरी तरह से भिड़ते हुए ना दिखाए और वहीं पे एंड हो जाए, लेकिन शिवा और रोलेक्स का सामना होना तय है कैथी मूवी में, तभी ये यूनिवर्स आगे आगे मतलब बढ़ पाएगा। और फ्रेंड्स सबसे खास बात बताऊं क्या है, हमारी तमिल ऑडियंस का तो पता ही होगा, हिंदी ऑडियंस को बताऊं कि जो ये शिवा है जिसका Karthi रोल प्ले कर रहे हैं, Karthi एक्टर हैं, तमिल के बहुत बड़े एक्टर हैं, वही शिवा का रोल प्ले कर रहे हैं कैथी में, और Kaithi 2 में भी वही आएंगे। और यहाँ पर जो रोलेक्स है जो कि सूर्या रोल प्ले कर रहे हैं, ये दोनों आपस में सगे भाई हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, Karthi और सूर्या एक सगे भाई हैं, और फैंस जिनको ये पता है वो मतलब डाई डाइंग हो रहे हैं इन दोनों को, दोनों भाइयों को बड़ी स्क्रीन पर आपस में भिड़ते हुए देखने के लिए। और मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ जब हमें Kaithi 2 में, होप सो Kaithi 2 में थोड़ा सा हमें रोलेक्स और ये शिवा आपस में भिड़ते हुए दिखाई दे जाएं। खैर ये होगी Kaithi 2 की कहानी। अब इसके बाद आएगी Vikram 3। इस ये जो लोकेश का यूनिवर्स है इसकी Kaithi 2 के बाद अगली मूवी रहेगी Vikram 3। अब यहाँ पर ये Vikram 3 कहाँ से आ गई, क्योंकि विक्रम 2 कहाँ गई? तो फ्रेंड्स यहाँ पे भी एक ट्विस्ट है, आपको बता दूं अभी जो विक्रम मूवी आई है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, एक्चुअली ये Vikram 2 है। विक्रम फर्स्ट आई थी 1986 में जिसमें कमल हसन ही थे, और वही कहानी को आगे बढ़ाया है विक्रम, अभी वाली विक्रम में। तो वो 1986 में जो विक्रम आई थी एक्चुअली वो भी बहुत बड़ी सुपरहिट थी, और वो भी इसी सब्जेक्ट पर बनी थी और वो वाली जो कहानी ख़त्म हुई थी उसी कहानी को मेकर्स अब लेकर आए हैं इस Vikram में। हालांकि इसका नाम Vikram 2 नहीं रखा, Vikram ही रखा, लेकिन ये Vikram और वो 1986 में आई हुई Vikram भी आपस में पूरी तरह से लिंक है। तो मुझे कमेंट करके जल्दी बताओ कौन जानना चाहता है इन दोनों का क्या लिंक है। अगर आप सच में जानना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से वो 1986 वाली Vikram और ये Vikram आपस में लिंकअप हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, जब Vikram 3 आएगी ना तो यकीन मानिए वो इस यूनिवर्स की और इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की सबसे बड़ी बवाल फिल्म होने वाली है, क्योंकि उस फिल्म में सीधे तौर पर Vikram की टीम भिड़ेगी रोलेक्स से। Vikram की टीम में होंगे Vikram उर्फ कमल हसन, ये शिवा उर्फ Karthi और अमर उर्फ फहाद फाजिल। ये तीनों सुपर स्ट्रॉन्ग एक्टर अपने सुपर स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर में सीधे भिड़ेंगे सूर्या और रोलेक्स से। और हो सकता है इन सब के बीच में सूर्या की टीम में, मतलब रोलेक्स की टीम में और भी कई कैरेक्टर्स, कई स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स जुड़ें। हो सकता है चंदन हमारे विजय सेतुपति जो हैं, जिस जो कि इसमें दिखाया गया है कि मर गए हैं, लेकिन उनको मरते हुए नहीं दिखाया है Vikram में, तो हो सकता है वो भी आगे आ जाएं और जुड़ जाएं रोलेक्स की टीम में। तो फ्रेंड्स बहुत बवाल होने वाला है Vikram 3 में। और इसके बाद एक और इंटरेस्टिंग चीज़ ये हो सकता है कि इस यूनिवर्स में आगे जाके हमारे विजय थलापति भी जुड़ें। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है कि विजय थलापति की जो आने वाली फिल्म है थलापति 67 वो भी इसी यूनिवर्स में हो और उसकी स्टोरी भी इसी यूनिवर्स में रोलेक्स से कहीं जाकर जुड़े। और फ्रेंड्स अगर ये हुआ ना तो सच में इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ये किसी भूकंप से कम नहीं होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स इस यूनिवर्स में एक और मूवी की उम्मीद बनती है और काफ़ी फैंस बोल रहे हैं कि ये होगा भी, कि एक अलग से रोलेक्स पर फिल्म बने जिसमें रोलेक्स की स्टार्टिंग से कहानी, क्योंकि यहाँ पर Vikram मूवी के एंड में रोलेक्स बोलता है कि मैं खुद सेल्फ मेड बना हूँ, यहाँ तक खुद आया हूँ, तो हो सकता है कि एक बिल्कुल सेपरेट फिल्म बने जिसमें पूरी रोलेक्स की कहानी दिखाएं कि रोलेक्स कैसे आखिर रोलेक्स बना, तो ये भी बहुत पॉसिबल हो कि बने। तो बहुत सारी चीज़ें हैं इस यूनिवर्स में, जिस तरह से डायरेक्टर लोकेश ने ये पूरी कहानी आपस में अब ज्वाइंट कर दी हैं, बहुत सारी उम्मीदें हैं, बहुत सारी फैन थ्योरी हैं और आगे आने वाले टाइम पे जब इसकी अगली अगली मूवीज आती जाएंगी तब हमको समझ में आएगा कि कितना ज़्यादा बड़ा बवाल होने वाला है यहाँ पर। तो फ्रेंड्स इन सबको लेके मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और I hope कि जिस तरह से मैंने आपको बताया कि कैथी और Vikram का क्या कनेक्शन है और ये लोकेश का नया यूनिवर्स क्या है, अब आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया होगा इस बारे में। और अगर आपने फिल्म देख चुकी होंगी दोनों तो फिर तो और अच्छे से समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर नहीं देखी होगी तो मैं रिकमेंड करूंगा कि सबसे पहले आप कैथी मूवी देखें जो कि यूट्यूब में हिंदी में फ्री में अवेलेबल है गोल्ड माइंस के चैनल पर। अगर फिर भी आप नहीं ढूंढ पाते तो इसलिए इसको इजी करने के लिए मैं इस मूवी का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन पे दे देता हूँ, आप वहाँ जाकर फ्री में पहले कैथी मूवी देखिए, उसके बाद आप Vikram मूवी देखिए जो कि हॉट स्टार पे अवेलेबल है। ये दोनों जब मूवी आप देखेंगे और मेरे इस वीडियो को याद करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा।
और अगर आप एक ट्रू मूवी लवर हैं तो फिर आप बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होंगे इसकी आने वाली फिल्मों को लेके। ओके फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दें और इस यूनिवर्स के बारे में आप कितना एक्साइटेड हैं या फिर आपके पास इस यूनिवर्स के बारे में कोई और जानकारी या कोई और फैन थ्योरी हो तो वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो इसे अब भी सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। बहुत जल्दी आपसे मिलूंगा किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अरे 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 एक चीज़ तो बताना भूल गया, लेकिन यार अब टाइम नहीं बचा है, बहुत लंबा वीडियो हो चुका है। तो अगर इस वीडियो में कोई तमिल ऑडियंस है हमारी जो ये वीडियो देख रही है तो प्लीज़ हमारे हिं-, हिंदी बेल्ट के ऑडियंस को ये जो बिरयानी वाला जो था कैथी और Vikram का कनेक्शन, उसके बारे में प्लीज़ बता दो यार। वो बिरयानी वाला कनेक्शन भी ना बहुत मस्त कनेक्शन था, तो प्लीज़ कमेंट करके हमारी हिंदी ऑडियंस को उसके बारे में बता दो। ओके, तो जल्दी मिलता हूँ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।